lord Curzon 1899 to 1905। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे वाइसरॉय की जिनका मानना था कि उनका जन्म इंडिया का वाइसरॉय बनने के लिए ही हुआ है। वाइसरॉय बनने से पहले ही lord curzon इंडिया के बारे में बहुत कुछ जानते थे। वो इससे पहले कई बार इंडिया आ भी चुके थे। 1899 में इंडिया के वाइसरॉय की पोस्ट पर अपॉइंटमेंट lord curzon के लिए किसी सपने के पूरा होने जैसा था। आइए जानते हैं lord curzon कैसे अपने इस सपने को सच्चाई में बदलते हैं और इंडिया आने के बाद वो क्या-क्या करते हैं। इंट्रोडक्शन। दोस्तों, इंडिया का वाइसरॉय बनना अपने आप में एक बहुत बड़ा टास्क तो था ही। इसके अलावा 1896-97 के फैमिन और उसके बाद ब्यूबोनिक प्लेग ने प्रॉब्लम्स और ज्यादा बढ़ा दी थी। रेवेन्यूज कम होते जा रहे थे। इसके साथ ही एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी को भी समय के साथ बदलने की जरूरत महसूस हो रही थी और ब्रिटिशर्स के लिए इससे भी ज्यादा गंभीर समस्या थी उस समय के इंडिया का पॉलिटिकल क्लाइमेट, क्योंकि इंडियंस में अवेयरनेस आ रही थी और वो अब ब्रिटिशर्स से यह सवाल करने लग गए थे कि उन्हें इंडिया पर रूल करने का अधिकार आखिर किसने दिया। ऐसी सिचुएशन में इंडिया में अपने टास्क का एक बहुत clear cut conception lord Curzon के दिमाग में था। वो पूरी तरह कन्विंस्ड थे कि एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी को तुरंत ही एक थरो रिफॉर्म की जरूरत थी। शायद ही गवर्नमेंट का ऐसा कोई डिपार्टमेंट या ब्रांच हो जिसमें lord curzon ने कोई रिफॉर्म ना किया हो। तो आइए जानते हैं उनके रिफॉर्म्स के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं उनके पुलिस रिफॉर्म्स की। Police reforms. दोस्तों, रिफॉर्म्स के लिए कर्जन का मेथड था एक एक्सपर्ट कमीशन को अपॉइंट करना। ये कमीशन डिपार्टमेंट की वर्किंग की पूरी जांच करती थी और फिर इसकी रिपोर्ट के आधार पर जरूरी रिफॉर्म्स के लिए कानून बना दिया जाता था। 1902 में सर एंड्रू फ्रेजर की अध्यक्षता में पुलिस कमीशन को अपॉइंट किया जाता है। कमीशन अपनी रिपोर्ट 1903 में सबमिट करती है, जिसमें पुलिस फोर्स के इंप्रूवमेंट के लिए कई सारे सुझाव दिए गए थे, जैसे कि सभी रैंक्स की सैलरी इंक्रीज करना, सभी प्रोविंसेस में पुलिस फोर्स की स्ट्रेंथ को बढ़ाना, ऑफिसर्स और कांस्टेबल्स दोनों के लिए ही ट्रेनिंग स्कूल्स खोलना, हायर रैंक्स के लिए प्रमोशन की जगह डायरेक्ट रिक्रूटमेंट करना, प्रोविंशियल पुलिस सर्विस को सेटअप करना, central department of criminal intelligence को क्रिएट करना, एटसेट्रा एटसेट्रा। कमीशन के ज्यादातर सुझावों को एक्सेप्ट करके इंप्लीमेंट कर दिया जाता है। ये तो बात हुई पुलिस रिफॉर्म्स की। आइए अब बात करते हैं कर्जन के एजुकेशनल रिफॉर्म्स की। एजुकेशनल रिफॉर्म्स। दोस्तों, lord curzon का मानना था कि इंडिया में एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस पॉलिटिकल रेवोल्यूशनरीज को जन्म देने वाली फैक्ट्रीज बन गई हैं। इसके साथ ही एजुकेशन सिस्टम के खराब होते स्टैंडर्ड्स और उसमें बढ़ते इनडिसिप्लिन ने कर्जन को परेशान किया हुआ था।
इसलिए 1902 में वो यूनिवर्सिटी कमीशन को अपॉइंट करते हैं। कमीशन की रिकमेंडेशंस के आधार पर 1904 में इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट पास किया जाता है। इस एक्ट के द्वारा यूनिवर्सिटीज के ऊपर गवर्नमेंट कंट्रोल को बढ़ा दिया गया था। एजुकेटेड इंडियंस ने कमीशन की रिपोर्ट और इस एक्ट का काफी विरोध भी किया था। इस तरह lord curzon कोशिश करते हैं कि एजुकेशन सिस्टम को इंडियन नेशनलिज्म को सपोर्ट करने से रोका जाए, लेकिन तब तक शायद देर हो चुकी थी। नेशनलिज्म का जिन चिराग से बाहर आ चुका था और यूनिवर्सिटीज पर कंट्रोल कर लेने से उसको चिराग में वापस नहीं भेजा जा सकता था, बल्कि इस एक्ट ने तो आग में घी डालने का ही काम किया। स्टूडेंट्स और उनके नेशनलिज्म की मिसाल हम अगले वीडियो में स्वदेशी मूवमेंट में देखेंगे। अब बात करते हैं कर्जन के इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स दोस्तों, lord curzon के इकोनॉमिक रिफॉर्म्स में आते हैं उनके famine, land revenue, irrigation, agriculture, railways, taxation और करेंसी एटसेट्रा से रिलेटेड लेजिस्लेशंस। आइए एक एक करके इनके बारे में जानते हैं। फैमिन्स। सबसे पहले बात करते हैं फैमिन्स की। 1899-1900 में फैमिन से साउथ, सेंट्रल और वेस्टर्न इंडिया का एक बड़ा हिस्सा प्रभावित हुआ था। इस दौरान lord curzon ने अकाल से प्रभावित लोगों की हर संभव मदद की थी। हम कह सकते हैं कि ये पहले ऐसे वाइसरॉय थे जिन्होंने फैमिन की समस्या को ह्यूमेन टच के साथ टैकल करने की कोशिश की थी। कल्टीवेटर्स को रेवेन्यू पेमेंट से भी एग्जेम्प्ट कर दिया गया था और फैमिन खत्म होने के बाद 1901 में सर एंटनी मैकडोनल्ड की प्रेसिडेंसी में फैमिन कमीशन अपॉइंट की गई थी। इसका काम था फैमिन के समय लिए गए मेजर्स की जांच करना कि ये मेजर्स कितने प्रभावी रहे और आगे फैमिन की सिचुएशन को किस तरह बेटर हैंडल किया जा सकता है। कमीशन 1901 में ही अपनी रिपोर्ट सबमिट कर देती है। कमीशन का कहना था कि फैमिन के समय जो रिलीफ डिस्ट्रीब्यूट की गई थी वो बहुत ज्यादा थी। इसके साथ ही ऐसे मेजर्स पर जरूरत से ज्यादा एम्फेसिस किया गया था जिनकी जरूरत ही नहीं थी। कमीशन एबल बॉडीड पर्सन के लिए टास्क फोर्स से पेमेंट करने का सुझाव देती है। साथ ही फॉडर फैमिन से डील करने के लिए रूल्स भी तैयार करती है। यह तो बात हुई lord curzon के फैमिन रिलीफ मेजर्स की। आइए बात करते हैं उनके एग्रीकल्चर रिलेटेड रिफॉर्म्स की। Agriculture, land revenue and irrigation. Lord Curzon revenue administration को इंप्रूव करने के लिए 16 जनवरी 1902 को लैंड रेजोल्यूशन इंट्रोड्यूस करते हैं। इसमें लैंड रेवेन्यू के लिए तीन प्रिंसिपल्स फिक्स किए जाते हैं, जो थे, पहला कि रेवेन्यू को हमेशा ग्रेजुअली ही इंक्रीज किया जाएगा। दूसरा प्रिंसिपल था कि रेवेन्यू कलेक्ट करते समय एग्रीकल्चर को कोई नुकसान न हो, इसका पूरा ध्यान रखा जाए। और तीसरा था कि ड्राउट या और किसी मुश्किल के समय पेजेंट की तुरंत हेल्प की जाए। इरिगेशन रिलेटेड रिफॉर्म्स के लिए 1901 में सर कॉलिन स्कॉट मॉन्क्रिएफ की चेयरमैनशिप में कमीशन फॉर्म की जाती है।
कमीशन आने वाले 20 सालों में इरिगेशन के ऊपर फोर एंड हाफ करोड़ रुपीस अतिरिक्त खर्च करने का सुझाव देती है। कर्जन के समय में झेलम कनाल को कंप्लीट करने के साथ अपर झेलम और लोअर बड़ी दुआब कनाल्स का काम भी शुरू हो जाता है। इसके साथ ही 1904 में कोऑपरेटिव क्रेडिट सोसाइटीज एक्ट के द्वारा कल्टीवेटर्स के लिए सस्ते रेट्स पर लोन देने का प्रोविजन किया गया था। इंडियन एग्रीकल्चर और लाइव स्टॉक के इंप्रूवमेंट के लिए lord Curzon इंस्पेक्टर जनरल के अंडर इंपीरियल एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट भी सेटअप करते हैं, जिसका काम कल्टीवेशन के साइंटिफिक मेथड्स को प्रमोट करना था। इस तरह lord Curzon इंडिया में एग्रीकल्चर और पेजेंट्स की कंडीशन को इंप्रूव करने की कोशिश करते हैं। एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स के बाद आइए जानते हैं रेलवे रिलेटेड रिफॉर्म्स के बारे में। रेलवेज। दोस्तों, लॉर्ड डलहौजी द्वारा इंट्रोड्यूस किए जाने के बाद से ही रेलवेज का प्रचार प्रसार बहुत तेजी से इंडिया में हो रहा था। इसको और आगे ले जाने का काम करते हैं Lord Curzon. कर्जन रेलवे के डेवलपमेंट पर खास ध्यान देते हैं। उनके समय में रेलवे की एग्जिस्टिंग लाइंस को इंप्रूव किया जाता है और साथ ही नई लाइंस पर भी काम शुरू किया जाता है। रेलवे की वर्किंग और एडमिनिस्ट्रेशन पर एडवाइस देने के लिए इंग्लैंड से railway expert mister Thomas Robertson को बुलाया जाता है। रॉबर्टसन के अनुसार रेलवे की कंडीशन अनसेटिस्फैक्ट्री थी और इसमें ऊपर से लेकर नीचे तक रिफॉर्म की जरूरत थी। ये कहते हैं कि रेलवे लाइंस को कमर्शियल एंटरप्राइजेस की तरह बिल्ड किया जाना चाहिए। इसके साथ ही रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़े सभी मैटर्स को देखने के लिए एक रेलवे बोर्ड सेटअप करने का सुझाव भी देते हैं। Lord Curzon कमीशन की रिकमेंडेशंस को एक्सेप्ट कर लेते हैं और रेलवे का मैनेजमेंट, जिसे अभी तक पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट देखता था, रेलवे बोर्ड को ट्रांसफर कर दिया जाता है। अब बात करते हैं टैक्सेशन और करेंसी रिलेटेड मेजर्स की। Currency and taxation. दोस्तों, 1899 के Indian coinage and paper currency act के द्वारा ब्रिटिश करेंसी को इंडिया में लीगल टेंडर डिक्लेयर कर दिया जाता है और एक पाउंड की कीमत पंद्रह रुपए के बराबर रखी जाती है। इसके साथ ही कर्जन सॉल्ट टैक्स का रेट भी कम करते हैं। Two and half rupees per maund के रेट को कम करके one and a third rupees per maund कर दिया जाता है। दोस्तों, ये थे Lord Curzon के इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। अब हम जानते हैं उनके समय में होने वाले आर्मी रिफॉर्म्स के बारे में। आर्मी रिफॉर्म्स। Lord Curzon के समय में हुए आर्मी के रीऑर्गेनाइजेशन का श्रेय जाता है लॉर्ड किचनर को। ये 1902 से लेकर 1908 तक इंडिया के कमांडर इन चीफ रहे थे।
इंडियन आर्मी को दो कमांड्स में डिवाइड कर दिया जाता है, नॉर्दर्न कमांड और सदर्न कमांड। नॉर्दर्न कमांड का हेडक्वार्टर मुरी में और सदर्न कमांड का हेडक्वार्टर्स पूना में था। आर्मी की हर डिवीजन में तीन ब्रिगेड्स बनाई जाती हैं, जिसमें दो ब्रिगेड्स इंडियन बटालियन की और एक ब्रिगेड इंग्लिश बटालियन की होती थी। इसके साथ ही ऑफिसर्स को ट्रेन करने के लिए क्वेटा में ट्रेनिंग कॉलेज भी सेटअप किया जाता है। ब्रिटिश ट्रूप्स को बेटर आर्म्स की सप्लाई शुरू होती है। इसके अलावा आर्मी की हर बटालियन को एक सिवियर टेस्ट पास करना होता था, जिसका नाम रखा गया था द किचनर टेस्ट। आर्मी के रीऑर्गेनाइजेशन का एक मतलब यह भी था कि इस डिपार्टमेंट का खर्चा और ज्यादा बढ़ जाता है। दोस्तों, lord curzon ने एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स के लिए भी एक एक्ट पास किया था। आइए जानते हैं उसके बारे में। Ancient monuments act 1904। Lord Curzon history के स्टूडेंट रहे थे और आर्कियोलॉजी में उनका डीप इंटरेस्ट था। इसीलिए इंडिया के हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स को रिपेयर, रिस्टोर और प्रोटेक्ट करने के लिए वो 1904 में एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स एक्ट पास करते हैं। हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स की रिपेयर के लिए 50,000 पाउंड्स की अमाउंट सैंक्शन कर दी जाती है। कर्जन इंडियन स्टेट्स पर भी प्रेशर डालते हैं कि वो अजंता एलोरा और सांची स्तूपा जैसे इंडिया के रिच हेरिटेज को प्रिजर्व करने का काम करें। 1904 का ये एक्ट इंडिया में आज भी मॉन्यूमेंट कंजर्वेशन के लिए एक बेडरॉक की तरह माना जाता है। दोस्तों, इन सभी रिफॉर्म्स के अलावा lord curzon ने 1899 में कैलकाटा कॉरपोरेशन एक्ट भी पास किया था। इस एक्ट के द्वारा कर्जन लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के फील्ड में किए गए लॉर्ड रिपन के काम को अंडू करना चाहते थे। यह एक्ट कॉरपोरेशन में इलेक्टेड मेंबर्स की स्ट्रेंथ को कम कर देता है, जिससे कैलकाटा कॉरपोरेशन और उसकी कमिटीज में ब्रिटिश एलिमेंट की मेजॉरिटी बनी रहती है। इंडियन मेंबर्स एक्ट से खुश नहीं थे और 28 मेंबर्स अपना विरोध दिखाने के लिए रिजाइन भी कर देते हैं। लेकिन कर्जन पर इनकी प्रोटेस्ट का कोई असर नहीं पड़ता, बल्कि वो तो अपने काम से इतने खुश थे कि 1903 में एक बैंक्वेट में कहते हैं कि वाइसरॉय की पोस्ट से रिटायर होने के बाद वो कैलकाटा का मेयर बनना पसंद करेंगे। ये एक्ट अकेला ऐसा काम नहीं था कर्जन का जिसने इंडियंस को प्रोटेस्ट करने के लिए मजबूर किया हो। उनका सबसे कंट्रोवर्शियल डिसीजन तो बंगाल का पार्टीशन था। तो आइए उसके बारे में जानते हैं। पार्टीशन ऑफ बंगाल 1905। दोस्तों, 1905 में बंगाल प्रेसिडेंसी का पार्टीशन कर्जन के सबसे ज्यादा क्रिटिसाइज होने वाले मूव्स में से एक था। इसका विरोध न सिर्फ बंगाल में बल्कि पूरे भारत में किया जाता है। आइए समझते हैं कर्जन ने यह डिसीजन आखिर क्यों लिया था।
बंगाल प्रोविंस उस समय इंडिया का सबसे ज्यादा पॉपुलेशन वाला प्रोविंस था। लगभग आठ करोड़ की जनसंख्या थी बंगाल की, जिसमें आज का वेस्ट बंगाल, बिहार, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्से, ओडिशा, असम और आज का बांग्लादेश भी शामिल था। कर्जन कहते हैं कि पार्टीशन का एम इतने बड़े प्रोविंस के एडमिनिस्ट्रेशन को इजी बनाना है, लेकिन उनका एक्चुअल मोटिव तो बंगाल प्रोविंस से उठ रही लाउड पॉलिटिकल वॉइसेस को क्रश करना था और उनके बीच रिलीजियस स्ट्राइफ और ऑपोजिशन को जन्म देना था। इसे समझने के लिए पार्टीशन के प्लान को समझना जरूरी है। प्लान के अकॉर्डिंग 3.1 करोड़ की पॉपुलेशन के साथ ईस्ट बंगाल एंड असम को एक नया प्रोविंस बनना था। इसमें मुस्लिम हिंदू पॉपुलेशन का रेशियो थ्री टू टू था। वेस्टर्न बंगाल प्रोविंस में हिंदू मेजॉरिटी रहने वाली थी। नेशनलिस्ट लीडर्स कहते हैं कि यह स्कीम लोगों को रिलीजियस के बेसिस पर डिवाइड करने के लिए बनाई गई थी। इससे मुस्लिम्स को हिंदूज के अगेंस्ट खड़ा कर दिया जाएगा और उनकी ये बात बेबुनियाद नहीं थी। यह साबित होता है ईस्टर्न बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर की एक डिक्लेरेशन से, जिसमें वो कहते हैं कि उनकी दो वाइफ्स में से मोहम्मडन वाइफ उनकी फेवरेट हैं। इवन lord curzon भी ईस्टर्न बंगाल के टूर के समय कहते हैं कि पार्टीशन का एक एम मोहम्मडन प्रोविंस क्रिएट करना भी है। इसके साथ ही ये लिंग्विस्टिक बेसिस पर भी डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी थी, क्योंकि प्लान के अकॉर्डिंग वेस्ट बंगाल में बंगालीज माइनॉरिटी बना दिए गए थे। बंगाल पार्टीशन के विरोध में एक बड़ा मूवमेंट खड़ा हो जाता है, जिसे हम स्वदेशी मूवमेंट के नाम से जानते हैं। कर्जन के इस डिसीजन ने हिंदूज और मुस्लिम्स को डिवाइड करने का काम भी किया था। ईस्टर्न बंगाल के मुस्लिम्स को एक मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंस के पॉलिटिकल और मटेरियल एडवांटेजेस का विजन दिखाकर अपनी तरफ किया जाता है। lord curzon तो 1905 में ही इंडिया से वापस चले जाते हैं, लेकिन उनके डिसीजन के अगेंस्ट प्रोटेस्ट आने वाले कई साल तक चलते हैं। कंक्लूजन। दोस्तों, lord curzon एक ग्रेट इंपीरियलिस्ट थे। वो इंडिया में ब्रिटिश कंट्रोल को और ज्यादा स्ट्रांग करना चाहते थे। उनके ज्यादातर रिफॉर्म्स और एक्ट्स इसी मोटिव को फुलफिल करने के लिए थे। इसके साथ ही इंडियंस को लेकर उनका ओपिनियन बहुत ही खराब था। वो इंडियंस की इंसल्ट करने और उनकी डीपेस्ट फीलिंग्स को हर्ट करने का कोई भी मौका नहीं जाने देते थे। एक ओकेजन पर उन्होंने बंगालीज को डरपोक, हवाबाज और बस दिखावा करने वाला देश प्रेमी तक कह दिया था। वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट से मिलने से भी इनकार कर देते हैं और कांग्रेस की एक्टिविटीज को लेटिंग ऑफ ऑफ गैस की तरह कैरेक्टराइज करते हैं। इस तरह के इम्पॉलिटिक अटरेंसेस और इंपीरियलिस्ट डिजाइन्स की वजह से कर्जन इंडिया के पॉलिटिकल अनरेस्ट को बर्स्टिंग पॉइंट तक पहुंचा देते हैं और इससे शुरुआत होती है इंडिया में पॉलिटिकल मूवमेंट के एक बिल्कुल नए फेज की। कर्जन की टिरनी की वजह से ही इंडियंस में नेशनहुड के और भी स्ट्रॉन्ग सेंस का जन्म होता है। इस तरह देखा जाए तो कर्जन इंडिया के बेनिफैक्टर प्रूव होते हैं, भले ही उनकी इंटेंशन कभी भी ऐसी ना रही हो।